नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि भगवार भोली नात के शिर्बाशी आप शबी बहुत यच्छे होगे दोस्तों आप शुपी को बताते हैं कि अब आपकी जिवनकाल में भगवान बनकर आ रहे हैं यह तीन बड़े देवता जिया दोस्तों और आने वाले दस दिनों के अंदर यानि कि दोस्तों आने वाला जो 10 दिनों कश्यों में होगा इन दिनों में आपको कड़ोरों का शंपती हाथ लगने वाले हैं जियां दोस्तों यश्यों में आपका घर परिवार खुश्यों में जूमने वाला है आपके गरहों के सित्य केशी होने वाली है आपके जुनकाल में आने वाले 10 दिनों के अंदर कौन कोशी बड़े परिवर्दन होने वाले है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको शंपुन विस्तार्शी बताने वाले है तो दूस्वों आज का यह वीडियो आप शिभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन और बहुत ज़्यादा खाश होने वाले हैं आपके आने वाले 10 दिनों के लिए और आपके आने वाले भईश के लिए भी कि दूस्वों अगर आप राज्ते पर पहला कदम शही चल गए तो दूस्वों आने वाला दूस्वों अगर आप पहला ही कदम गलत चल दिये तो दूस्वों आने वाले जो भी इश्रे में होगा दूस्वों उनमें तो आपको उकश्ट देखने को ही मिलेगा क्योंकि आपने कदम गलत उठा लिये हैं जी दोस्वों इशली आने वाली 10 दिनों के इंदर आपको जो भी शंकेत मिलने वाले हैं जो तीन बड़ी देवताप शिबी के घर आने वाले हैं आपकी जिए उनकाल में आने वाले हैं दोस्वों आकिर आपको कौन-कौनशी बड़ी खुशकबरी अब इतना ही है कि वीडियो को दोस्वों शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यांशी देखिएगा जिहां दोस्वों आप शुबी को विदा दे कि दोस्वों यह शुमें आपके घरहों में आपके राश्य में बहुत यह अच्छे शुबियों का दिर्मान होने वाले ही जिनके कारण आने वाले दस दिनों तक आप शुबिक अपने जुनकाल में महेंगे और शबशे बड़ा शंपति आपका हाथ लगने वाला है जिए दोस्वों अगर आप चाहेंगी तो दोस्वों आपका जिवन देखते ही देखते बदल जाएगा और दोस्वों अगर आ जायेंगे आप विडियो को उगना हर कर देंगे तो दोस्वों आप जिवन फर परसा आने वाले ही जे दोस्तों इसलिए आज की वीडियो में हम आपको जोभी मैतून बात बताने वाले हैं दोस्तों ने बिल्कुल यह आप ध्यान लगा कर शुनिएगा दोस्तों आप शुभी की जानकारी के लिए बता दें कि याश्य में आपके गरहों में दुरलब शुभी की निर्मान हो रहे हैं दुरलब राजियों का निर्मान हो रहे हैं जे दोस्तों यह शुरी जो है आपकी राशिषे पांचवी भाव में हैं और चद्रमा आपकी राशिषे शुरात्मी भाव में हैं यानि कि दोशों लाब के बड़े-बड़े ही मौके आप शिभी को प्राप्त होने वाले ही, गरों के स्थिती बहुत परवल है, जिया दोशों याश्मी आपके कुंडली में जो योग करनेर्मान है, दोशों उसे आप शिभी को बहुती बड़े महत्पुन लाब आपको मिलन पहला है भगवान शनीदेव के शबशे पर एम शुवियों के निर्मान होने वाले हैं जिनके कारण दोसों आप शुविक को पिछले श्रमी के बहुत शारेशी कारियों का अफ़ल मिलने वाले ही जिनका दोसों आप बेशबरी से इंतिजार कर रहे थे जिया दोसों आप शुविक को विदादे की भगवान शनीदेव के शिर्वास यश्मी आपको हर कारियों में शुबलता की प्राप्य होगी और बहुती महत्पुन कुशकबरी आप शुविक को मिलने वाले ही जिया दोसों आप शुविक की यश्मी आपके जुनकाल में कुछ महत्पूर गठना हुने वाले हैं जिन से दोस्तों आपकी जुンダホ की शारी कुछिवत शारी शुमिशयाएं दूर होने वाली है जी हैं दोस्तों, शादिशा दोस्तों हम आप शुग विदादे की दूसरा जो देवी है, दोस्तों वो है धन की देवी माता लक्षमी, जी है दोस्तों यह शुमे आने वाले दस दनों की शमय अंतराल में आप शिवी की जुनकाल में धन की देवी माता लक्षमी का वाश आप दोस्वों जो भागे आपको मुखा दे रहा है, अगर आप इनका फायदा उठाएंगे तो दोस्वों हम आप शिवी को बता दी, कि आप जीवनकाल में उन उचायों को छूलेंगे, जिनका दोस्वों आपने कभी शपने में भी नहीं शोचा था, जिनका आपने कभी कलपना भी नहीं किये थे, अजिये दोस्वों, और अगर आप किशी के वेहकाव में आकर इस जीवन को आप, इस शमय को आप छोड़ देंगे, इग्नॉर कर देंगे, या फिर इस वीडियो को ही आप अंसे तक नहीं दिखेंगे, तो दोस्वों आप जीवन भर पहस्ताने वाले ही इसका कोई दोराय नहीं है, कि दोस्वों भगवान जब भी किशी वेक्ति को मुका देता है, तो दोस्वों उनकी जुनकाल के शारे कर्मों को देख कर ही उनको मुका देता है, और जब वेक्ति उनके उतने शारी कर्मों के बाद उस मुक्य को गवा देता है तो दोस्तों उनके जुनकाल में शुमश्याय आना तो तय है इसलिए दोस्तों हम आप शुमश्य को बता दे तो दोस्तों वीडियो को अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से रिखेगा और अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से बने रहेगा जिए दोस्तों फिर शेम आपको बता दे कि गर आप वीडियो को मिश्च कर देंगे तो दोस्तों आपको जिवन ही भरपाज आने वाले हैं दोस्तों ये अश्रमी आपको जो भी खुशकबरी मिलने वाली है मातल लक्षमी भगवान भोले नाथ और भगवान शुर्देप के ही अश्रवाद से है जी है दोस्तों भगवान भोले नाथ का भी अश्रम शुर्देश में आपके जुनकाल में होने वाले हैं यानि कि दोस् बहुत ही बदलाव करने वाले हैं शुक्र और गुरु की स्तिति यश्मे आपके कुड़ियों में बहुत ही बहतर इस्तिति में है जिन से दोस्तों आपको धन से जुड़ी सभी शेत्रों में आपको लाग मिलने वाली हैं काफित धनलाव आपको मिलने वाले हैं इसे दोस्तों आपका भाग दूगने तेजी 1 इसे बढदने वाली हैं जी ओस्तिति बाद करते हैं जोवी भगवान बोल noi मादा लक्षमी और भगवान शुनदेव के शच्चे पिरभगते हैं दोस्तों कमेंड बख्ष में शच्चे मंस्य जय मादादी जय भुलेनाथ और जय शुनदेव जरूर लिखेगा और वीडियो को एक प्यारा शुन लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिजिएगा दोस्तों बखवान भुलेनाथ मादा लक्षमी और भगवान शुनदेव का शच्चे में शुर्बाद आप्षवी के जय उनकाल में आप्षवी को प्राप्त होगा जिहां दोस्तों तो एडोस्तों बात करते हैं पूरे ही विस्तार्शी दोस्तों हम आप शुकूब दादे यश्मी जो गरहों की सिती बन रही है जो दोस्तों यश्मी शुरी और चदर्मा का परिवर्तन है दोस्तों बहुत यह अच्छा है और 12 राश्यों में शे श्रब से जधा परवाव आपकी राश्य पर पढ़ने वाले है इसलिए दोस्तो यश्मी आपको बहुती खाश कदम उठाना होगा जिया दोस्तों यश्मी जो राश्य का परिवर्तन है वे आपके लिए खुशकब्रियों का शंभौना ये लेकर आ रही है यश्मी आपके भागी का शबशी बड़ा धन आप शिभी को मिलने वाला है जिया दोस्तों समय आ करने वाला है कार्षित्र में जो भी पिछले श्मीस्य आपके कारी रुके थे दोस्तों मेंशं की जोन быть मुशं का में ऐख हो में आपके भागी का सब्ढ़ बड़ा भणाप को absorbed ही द्धन मीं मिल सकता है जो मिल आप कार कर रहे हैं जिनमें आपको शबलताएं पिछली कईष़ में से नहीं मिल रहे थी तो दोसों एक शाथ आपके शारी कारे बनने वाले हैं और जीवन का सबसे बड़ा शपना आपको कईश्मे सच होते हुए देखने वाले हैं दोसों हम आप शुब बता दे कि पिछले शमय से आप जो भी धहरी रख रहे हैं जो भी आपने इंतजार किया है दोस्तों उन्हें शबी का फले शमय आपको मिलने वाला है बश आपको यह शमय अपने वानी पर श्यम बना कर रखना होगा दोस्तों मीठी आवाज में आपको बात करना होगा या शमय, कोई भी नए कार के शुरूवात कर रहें हैं नए जगण जा रहें या फिर दोस्तों नए लोगों मिल रहें अगर आपको कारियों में शुफलताय भी मिली है तो दोस्वों आपको अपने वानिप पर श्रियम बनाकर रखना होगा एहंकार की भावनों आपको अपने मन के अंदर भी नहीं लाना है कि यह चीजा आपको मिल चुका है जिह दोस्वों यह भी अगर आप करेंगे तो दोस्वों जो भी शुफलताय आपको मिली है उनमें दोस्वों आपको नुक्षान हो शकता है इसलिए शावधनी बरतनी आपके लिए सबसे जदावशक है जिह दोस्वों आपशिक को बता दें कि यह चीजमी आपको कौन-कौन सी बातों को लेकर बिलकुल ही शावधन रेना है जैसा कि यह चीजमी आपको कारेश्चितर में सबसे बड़ा महत्पुन लाव मिलने वाले हैं याना कि दोस्वों जो अपने कभी सपने में नहीं सोच जी दोसों और य YES में आपको विशेज बातों का ध्यानकना होगा जिसे कि दोस्टों अगर आप कोई भी नया कार किये हैं तो दोस्टों आख मुंद कर किशे के वी उपर आपको भरुशार नहीं करना है जी दोस्टों ये बात हम आपको बहुत शारी वीडियो में पताते है और दोसों ये बात बताना भी बहुत यावश्यक है जब भी आप किशी नई कारवार की शुरुआत करते हैं जब भी आपके जुनकाल में खुश घबरी आती है जब भी आप प्रेशन होते हैं तो दोसों इन बातों को अध्यान रखना है शादिशा दोस्तों हम आपशी को बिदा दें कि यश्मी आपके जो रोजगार है जो भी कारवार है वैपार के चितर में आप काफी तरक्की पाने वाले हैं शादिशा दोस्तों जो भी लोग विदेश के कारवार से जुड़े हैं दोसों उन्हें विदेश्य धनलाब होने की शमाहना दिख रही है यात्रा होने की भी शमाहना दिख रही है दोसों पिछले लंबेश में से जो भी लोग विदेश्य यात्रा कर रहे हैं और फिर यात्रा करने के लिए सोच रहे हैं दोसों याश्य में आपको मुगा मिल सकता ह आपको कोई बड़ी अपपरचुन्टी मिल सकती है जिसे दोसों आप शिवी का मन कुछ रहेगा शाती साथ दोसों विदेशी कारबार से जो भी लोग जुड़े हैं उनको यह शिमें लाब होने के शमौना दिख रही है शाती साथ दोसों हम आप शिवी को बिदा दें कि शमय और जो भी आपके यात्रा होगा बिल्कुल ही दोसों वह शुख दायग होगा जिस कारे के लिए आप दोसों आई यात्रा करने वाले हैं वह कारे आपका शमे पर शंपुन होगा और यात्रा आपका बिल्कुल ही शुख करते हैं आपका दोस्तों याश्मे जो भी अंदर वाली काम है यानि कि दोस्तों जो भी आप गुप्त कारी रखे हैं जिने आपने किशी को भी तक नहीं बताये हैं तो दोस्तों आप शबी को बताते कि आपका हुआ कारी याश्मे शफल होने वाले हैं जित दोस्तों या फिर होने वाली है जिस कारी में आप हांत लगाएंगे दोसों यश में हो कारे आपका शंपन होने वाले हैं हौन कोल से भी आपको कोई किसी के कहने पर आपको इभी कारी की शुरुवात बिल्कुल ही मत किजिएगा ये आपके लिए बहुत बड़ा नुक्षान दाएक्षमे होगा जैसे कि दोस्तों अगर आपको किसी जेतर में पेश्य मिले हैं और दोस्वों उस पेशी को आपकेशी के कहने पर कहीं पर इन्वेश कर देते हैं, कहीं पर खर्च कर देते हैं तो दोस्वों जो कारे होगा दोस्वों वे आपके लिए नुक्षान दैग होगा और आने वाले शमय में आप पस्ताने वाले हैं तो दोस्तों यह श्य कारी करने से अब आपको बचना होगा, जितना आप मेहनत करते हैं, पिछले कईश में शुतना आपको फल नहीं मिल रहा था, लेकिन समय और गरहों के सिति बदल गई है, आपके कर्मों का फल आपको मिलने वाला है, और दोस्तों यह श्य में आप इन बा आपके जुनकाल में आर्थिक तंग्या ही चल रही थी, पेश्य की समस्या इस परकार बर गई थी, कि दोस्तों घर के बहुत शारे जो वस्तु है, जो दोस्तों उप्योगी वस्तु है, उन्हें भी आप खरिद नहीं सकते थे, जै दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कि किश इसलिए शमेश्या गुजा रहे हैं, और दोस्तों यश्मे आपके जुनकाल में अगर आपका शमे बहतर होता है, तो दोस्तों किश्य की बहकाव में आकर कारी भी नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें, अगर दोस्तों आप थोड़ी शमे शयम रखेंगे और शमे के अं जे दोसों, दोसों ये अश में जिस भी छेतर में आप हांत लगाने वाले हैं, उस छेतर में आप तरकी मिलने वाले हैं, घरों की इस्तिति इतनी अच्छी है कि दोसों आपको शुपलताई मिलनी ही है, लेकिन दोसों इसका मतलब यह नहीं कि आप घर में शो जाएं, अपने जुन काल में बिल्कुल ही कुछ ना करें दूसों ले वहाना है आपको अपने अंदर बिल्कुल भी नहीं लाना है अगर गरहों की स्थिified आपके लिए शुब्भ है अशुबर का आशिरवाद आपके शाद है तो दोस्थ़ा आपको कुछ देर आए है तो दोस्तों आप उन्हें लेने के लिए भी तयार रहें और अपने कारियों में जीतोड मेहनत कीजिए जिससे कि दोस्तों आप पिछले कईश्मे से कर रहे हैं अपने कारियों में अभूशी परकार मेहनत करने का आपको शमय आ गया है क्योंकि एश्मी गर्णों की इस्तिती के नुशार जो गर्णों का शायम है दोस्तों उन में आपको बहुत इलाब मिलने वाले हैं आप शफलताओं को पराप करेंगी लेकिन दोस्तों अगर आप हाथ पर हाथ धर कर बेट जाएंगी की शामे हमारी लिए अच्छे हैं इश्वर का शुरवात हमारे शाथ है तो अब हमें किसबात का टैंसन किसबात की चिंता और घर में यह धर धर कर बेट जाएंगी तो दोस्तों इसे भी आपको कारें में नुक्शान हो शकता है अहां था है आपके भागे में जो भी मौके हैं जो भी फल हैं दोस्तों उनसे भी आप उन्चित रह सकते हैं इश्वर का शुरबात भी आपको नहीं मिलने वाला हैं जो दोस्तों इश्वर उन्हीं के शात रहते हैं जो लोग महनत करते हैं इश्वर दोस्तों शाक्षात नही कारी करते हैं लें holy Acura you do ऐसी कारी के ओर अगरätter आnd दिजीएगा और मन लगा कर मेंट करको कार्यों में शफलता ने तो कोई भी इंशान आपको रोक नहीं शक्ता अगर आपको इस्थिरवाद इश्भर के शंकेत मिलिये किशी परपरकार के कारे हो दोस्तों आपको उनमे शपलता मिलेगी बस आपको मलगागर करना है दोस्तों यश्मे आपका भागे जो है इनके वजशी गर्वों के इस्तिति में आपका शूरी गरह बिल्कुल ही मजबूत होने वाले हैं और बुद्ध भी और अगर दोस्तों आप लोटरी खेलते हैं तो दोस्तों हमाजब को बदाते की शमय आपके लिए आ चुका है जिस समय का आप इंतजार करें थे दोस्形 में आपका आचूका है दोस्तों आपके लोटरी जिसमे बहुत ही बड़ी लगने वाली है इसलिए दोस्तों कराओं कि इस्तिति यह शंकेत कर रही है कि आपको यश में सबसे बड़ी और महेंगी शंपती हाथ लगने वाली है जी हैं दोस्तों, आपको रोजगार कारवार में भी अगर आपको याष्ण इन्वेश्ट कीसे मालने लिए जो दोस्तों कोई शेयर मार्केट में आपने पेशे लगाये थे, तो दोस्तों याष्ण में आपका हुआ पेशा चोगनी दूना आपको तरक्की देने वाले हैं यानि कि दोस्व कई गुने में आपको वह पेशा मिलने वाले हैं जिन से आप शिवी कार्थिक सती पूरी तरह से बदल जाएगा और इतना धन आपको मिलने वाले हैं उश पेशे से जो आपने इन्वेस्ट किये हैं पूशे दोस्व आपको पूरा जिवन बदल जाएगा और ये आपके जिवनकाल के सबसे महेंगी और सबसे बड़ी शेमपती होगे जिन दोस्व यश में आपकी लोटरी में आपकी जीत की शमाहने दिख रही है आप कारवार में जो भी कारे करते हैं दोस्व उनमें भी आपको लाब मिलने वाले हैं शंकेत एशे बन रहे हैं कि दोस्व यश में आपको धरलाब होनाता है बश आप लोगों के शाथ दोस्तों घुल मिल कर रहें लेकिन शावधान भी रहें इस बात का आप ध्यान रखें दोस्तों अगर आप कोई भी गलत्ती करेंगे अपने हाथों से दोस्तों आप शिवी को बता दे कि आपका कारे बिलकुल ही अशफल हो जाएगा आप शिवी को बता दें तो दोस्तों जो भी लोग पिछले काईश में से कॉंपेटिशन की तयारी कर रहे हैं इस तरही हो या फिर प्रूस दोस्तों सभी जातकों को यश्मे बहुत ही बड़ी अच्छी मन चाही नोकरी मिलने वाली है जी दोस्तों प्राइबेट कंपनी में भी अगर आप कारी करना चाहते थे तो दोस्तों यश्मे आपके लिए नई शंभाने बनेंगी जिनमें आप आपको कारी मिलेगा जाथ दोस्तों या बिरोजगारों को यश्मे लोजगार मिलने वाला है और इस रासे के सभी जातक हमेशा अपने जुनकाल में करमजशल इंसान है कर्मू को लेकर कभी जुकते रहे हैं इसलिए इसलिए श्मे आपको कर्मों का सबमेली यह भागी का प वहां पेश आब आपको मिलने वाले हैं शादिसा दोस्तों हम आप हुआ बता देगार वरना दोसों एश में आपको कौन से महत्पून पाएं को करना चाहिए दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखें की शुर्यास के बाद किशी को भी आपको पेशा रुपया उधार नहीं देना है दिजिए दोस्तों अगर आप इशा करते हैं तो दोस्तों आप अपने ही घरशी मातलक्षमी को धन अपके जुनकाल में बहुत शारी शंकट्ष मैश्या आएं पेश्य को ले कराने वाली है तो दोस्तों इस बात का ध्यर्णकया की पेश्य अगर आप उधार दे रहे हैं तो दोस्तों सुर्यास के बाद आप किशी को भूं कर भी ना दे जी है दोसुआ दोस्तों हम आप शि करते हैं आपको इत्रहुशे करना मेरा कि शब्सकार कि बिल्कुल ॹॉ fazem कि भिए ध्रन कना उबिंसाथ आखे सिल्गक करें बिलुकुली दर्दर क्ष़िक भाताAN बिमार स्वी पीड़ी हो जाता है शारीक बहुत शारीक कष्ट रहने लगता है एससे समय चाल में आते क्योंकि दूस्वों उन्होंने अपने मातापिता को कष्ट दिया है इसलिए उनके जो इष्टिक देव हैं वही उन से नराज हो जाते हैं यानकि दूसरे भगवान भूल आगया जरूहि लेंल ile मतापिदा से दोस्तों करने से पहले जरूहिभी पुछेगा दोस्तों यह श्म antir में आपको भगवान का पूजाँ करना चाहिए दोस्तों इन शीरी आपको लाभ मिलने वाला है il pró activists अगर आप इश्मी आने वाले दस दनों के अंदर आपको क्या करना है? कि आपको इश्मी अपने घर में तो नहाद होकर इश्मी आपको अपने जुनकाल में इन बातों को एदन रखना है? शादि साद दोस्तों एहिंकार की भावना आपको बिल्कुल भी नहीं लाने हैं, शमय आपके लिए बहुत ज्यादा महत्पून है, जी है दोस्तों? शादि साद दोस्तों हम आपको एक और महसुन उपाई बता दें कि जब भी इश्वर आप परिशान होते हैं तो दोस्तों आपको बहुत शादी पीडाएं देते हैं, पर दोस्तों उनका जिम्मेदार आप खुद होते हैं, इसलिए दोस्तों इश्वर को प्रशन न करने के दोस्तों इसलिए कुछ ना बियुश्वर को प्रशन के लिए आपको अपने च्छत पर पानी का और कुछ दाने का बैयुश्व्ता करना छाहिए, अगर कोई भी परक्षी आपके घर पर आकर उस पानी को कुछ दाने को शूगता है तो दोस्तों यकिन मानिए इश्वर सब्सक्राइब. यह पेelती हैं और दोस्तों, आपए आपके दौरण पर खड़ी चाहेब को आप कर उन्हें कुछ न कुछ जरूर ही खिलाईए का उश्री बाधियों दोस्रों अगर यूहीं आप लाधी डंडेशवने घर्ष की बाहर मतलक्त घर के द्वार से आप उन्ने भगा देते हैं तो इनसे आप अपने किश्मत को ही ठोकर मार रहे हैं दोस्रों इस बात को आप अभ पुल भी नहीं रूलाना है दो kami गाती होते हैं जो अपने गर में ही छोटे बच्चे को रोने देतु है दोस्व और अपके घर में बच्चे से प्रचलिता रही है बहुत ही दोस्वों अगर आपके घर में बच्चे हैं तो दोस्वों आप बहुत ही बड़े भागिशाली इंशान है भगवान ने आपको बच्चे दी हैं तो दोस्वों इस बात का ध्यान रखें और दोसों अगर आपके जुनकाल में कभी कबार आपने इश्वी गलत्ती की है तो दोसों उनके लिए आपको अपने इश्वी देव को प्रिशन करना है और इश्वी लिए आपको शेवलिंग प्रकाच्या दूद और दोसों जल को अरपित करना है और दोसों इश्वी जो भ कि दोस्तों हरी रंग की चूड़ी का भी आपद्धान कर सकते। इसे दोस्तों आपकी जुनकाल की जो भी लाब की मोगे आपके शामने आएंगे और दोस्तों सारे उन्हें चीज़ों में आपको शपलता की प्राप्ति हो जिन में दोस्तों आप प्रयास करते हैं यह दोस्तों और आप सभी को बता दें कि आपके दूंकाल में बहुत शारीशी शमस्या है जिनका शमधान आप कभी-कभी नहीं कर पाते हैं दुश्रों इसके लिए आमको कुछ करना नहीं है दुश्रो नहा धोकर आपको शुभा के श्मे तीन से पांच के बीच इश्वर करहा है दोसरों यह श्मे इश्वर के शाथ जूड़िने का श्री में होता है, तो यश में आप इश्वर से शाख्षात दर्शन भी पाश रकते हैं, यश में आपको नहादो कर और यश में इश्वर का श्मन करना है, आर आख मुंत कर जो भी आपकी इस्ट देव है, उन्हें पूछना है आपकी जो भी गलत्ती है उन्हें इश हमा मंगना है, दोस्वों यकीन मानिए आपको बहुत शारी श्रकार्त में गुर्जाय की प्राप्ति होगी, और जिवनकाल में देवीशक्ति आपकी शाहिता करेंगी, दोस्वों ये बहुती गुप्त और महत्पुन बात है, बहुती महत्पुन राज है, जो आपको हनुमान जी के पास जाना होगा, हनुमान जी के शरुन में जाकर दोस्वों आपको गोहर लगानी है, शंकट निदान से आपको दोस्वों प्रात्ना करना है, दोस्वों मंगलवार या फिशनीवार के दिन आप हनुमान मंदरी में जाकर महावली हनुमान जी को एक म महावली हनुमान अब आप हमारे जूनकाल की रख्चा कीजिए हम पने जूनकाल में बहुत ही परिशान हो चुके हैं बहुत ही शंकट समेशाओं से घिड़ चुके हैं दुश्मन हमें आगे बढ़ने निदर आए जो भी आपके मन की चाहें हैं दोस्तों आप उने सब कुछ क आपको धिया ने जाट है कि कोई भी उपाएं अपका काम नहीं करने वाले ही क्युक्क दोस्तों कोई भी इन्षान स्लाफ़ शाक्षा दिश्वर्फ का दर्शर नहीं किये हैं लेकिन विश्वास एशा है कि दोस्तों शबी इंसान को इश्वर के शाथ जोड़ कर रखाए तो दोस्तों विश्वास आपको हमेशा इश्वर के उपर रखना है और शबी उपायों को करना है आपको धनलाब जरूर है होगा दोस्तों उमीद करते हैं शंपूर वीडियो आप शवी को बहुत ही अच्छा लगा होगा आपको इंसमें बहुत कुछ शिखने को मिला हुआ और जो भी बात हम आपको बताये हैं दोस्तों विवात ने आपको शच लगा है या फिर जूट लगा है दोस्तों बिलकुल या आप कमेंट कीजिएगा बिलकुल भी मत भुलिएगा जिया दोस्तों जुड़ जए आप इस चैनल से आपके चैनल आपके राश्य के लाखों लोग इस चैनल से जुड़े हैं तो दोस्तों जुड़ना विल्कुल भी ना मुलें शाति बैल आइकन को भी प्रेश कर दें धन्यवाद आप शिभी का दिन शुब हो मंगल माई हो